वाचन के समान ही लेखन की प्रक्रिया भी बच्चों को क्रम से तथा सही ढंग से सिखानी होती है। लिखने का मतलब हाथ में पेंसिल लेकर कागज़ पर वर्णमाला के अक्षर लिखना नहीं होता। लिखने का मतलब है अभिव्यक्ति, और ये अभिव्यक्ति अधिक से अधिक प्रवाही और सहज हो जाए, इसलिए हमें शिशु वर्ग से ही प्रयास करने चाहिए। बच्चों को मुक्त रीति से ही चित्र बनाने दें और उस बारे में बोलने दें तथा स्वलिपि में लिखने दें। ऐसे अनुभव से चित्र बनाने हेतु और लिखने हेतु मुझे सोचना तो पड़ेगा ही, इस बात की बच्चों को आदत पड़ती है।
बहन जी, ये स्वलिपि क्या होती है?
आ, एक मिनट। गणेश जी, बाल वर्ग के बच्चों के लेखन के कुछ नमूने ले आएँगे प्लीज़? हाँ। हाँ, ये देखिए, इसे पढ़िए।
इसमें रा लिखा है, ये क है, फ है, मगर इसे पढ़ें कैसे?
यही स्वलिपि है। खुद को व्यक्त करने के लिए ये बच्चों की बनाई हुई स्वलिपि है।
अच्छा।
इस लिपि से बच्चे अपने विचार व्यक्त करते हैं और उस पर बोलते हैं।
अच्छा।
अब हम तो इसे पढ़ नहीं पाएँगे, पर उस लड़के ने इसे पढ़कर सुनाया और इसे देखिए, पीछे दीदी ने वो सब लिख भी दिया है। इसे पढ़िए।
अच्छा। एक इंद्रधनुष था, उसमें रंग थे, केसरिया, गुलाबी, पीला, लाल और नीले रंग के बादल आए थे। दो बच्चे खेल रहे थे। एक बच्चे के शर्ट का रंग नीला था और दूसरे के शर्ट का रंग लाल था। दोनों के ही शर्ट पर बादलों का और इंद्रधनुष का रंग फैलने से दोनों ही खुश हो गए। अरे वाह!
<laughs>
ये तो कहानी है।
यही उत्स्फूर्त लेखन है और इस उम्र में यही सही है। मगर हम जो ये उत्स्फूर्तता से करते हैं, उसे समझदारी से करने हेतु लेखन की प्रक्रिया उन्हें बिल्कुल सही ढंग से सिखानी होगी।
मतलब बच्चों को वर्ण लेखन, स्वर चिन्ह सिखाने पर बच्चे लिखने लगेंगे?
नहीं, इसके लिए उन्हें लेखन की प्रक्रिया बिल्कुल सही क्रम से सिखानी पड़ती है।
हम्म। बहन जी, ये स्वलिपि का नमूना बेशक अच्छा है।
हम्म।
क्या मैं इसके और दो चार नमूने देख सकता हूँ?
हाँ। हाँ, ये देखिए।
Good morning. <laughs> आप रोज स्कूल आते हो ना?
हाँ।
मैं भी रोज स्कूल आती हूँ। आप क्यों आते हो?
सीखने।
सीखने और मैं सिखाने आती हूँ। गुड। और आप यहाँ आकर काफ़ी काम करते हो। दिन भर आपका काम चलता रहता है। आप लिखते हो, चित्र बनाते हो। हुँ? वैसे मैं भी बहुत काम करती हूँ और मुझे बहुत काम करने हैं अगले चार पाँच दिनों में और मुझे याद नहीं रहता कि क्या क्या काम करना है। फिर याद रखने के लिए मैं क्या करती हूँ? आप क्या करोगे याद रखने के लिए? लिख कर रखोगे?
हाँ।
ऐसे काफ़ी काम मुझे भी लिखने हैं, तो मैं कैसे लिखूं? हाँ, हाथ से लिखूँगी।
हाथ से।
पर ये किस तरह से लिखना है? एक काम लिखा और फिर दूसरा काम कहाँ लिखूँगी?
नीचे।
नीचे लिखूँगी। पर क्यों नीचे लिखूँगी? क्योंकि मुझे बाद में पढ़ने के लिए वो आसान होगा कि पहले ये काम है, फिर ये काम है। अब मैं काम कौन-कौन से हैं उसकी एक सूची बनाऊँगी। अब मुझे रविवार को बाजार जाना है और सामान लाना है। हम्म, तो क्या उसकी सूची बनाऊं? हम्म, यहाँ लिखूं बोर्ड पर? मुझे बाजार से कौन-कौन सा सामान लाना है? मुझे चीनी लानी है। चीनी। नहीं, मुझे रविवार से पहले मुझे पूना जाना है, तो बैग में क्या-क्या ले जाना है उसकी सूची बनाऊँगी, ठीक है? ये रविवार की सूची मैं बाद में बनाऊँगी। हम्म, पूना जाना है और मुझे एक रात वहाँ रहना है, तो फिर बैग के बैग के वस्तुओं की सूची। और मुझे वहाँ एक रात रहना है। मुझे वहाँ किन-किन चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी? रात के कपड़े। आप कभी रहने गए हैं कहीं पर एक रात पूना में?
हम गए थे बुआ के घर पुणे में।
कहाँ गई थी? कहाँ?
बुआ के घर पुणे में।
पुणे में। तो फिर एक रात रहना होगा तो बैग में क्या-क्या ले जाना होगा? मैंने रात के कपड़े रखे और क्या-क्या ले जाना होगा?
मैं भी गई थी।
हाँ, कपड़े, दांत ब्रश करने के लिए
ब्रश। ब्रश।
टूथब्रश, टूथब्रश के बाद नहाने के लिए टॉवेल, टॉवेल। मैं होटल में रहने वाली हूँ। होटल में तो टॉवेल देते हैं, तो फिर मैं टॉवेल नहीं लूँगी। हम्म, रात के कपड़े, टूथब्रश, स्वेटर।
मोजे।
हाँ, मोजे ले जाने होंगे।
मोजे मोजे। हाथ के मोजे।
पाँव और हाथों के लिए मोजे। ये मैंने लिख दिया, पैरों के लिए मोजे।
तो अच्छा भी तो सूख जाती है, तो तेल लेना होगा?
वैसलीन।
हाँ, वैसलीन ले जाना होगा। वैसलीन रह गया तो फिर बहुत गड़बड़ हो जाएगी। वैसलीन। अब हो गया पूरा बैग का सामान? मुझे तो लग रहा है हो गया।
और एक स्वेटर स्वेटर।
हाँ, स्वेटर तो हो गया, स्वेटर, स्वेटर हो गया, हाँ, और हाथ के मोज़े, पाँव के मोज़े, कान टोपी? हम्म, कान टोपी। और मैं बस से जाऊँगी और बस में जाते-जाते भूख लग गई तो? क्या ले जाऊँ?
खाना।
खाना ले जाऊँ, बस में खाना खाऊं? और क्या ले जा सकती हूँ मैं बस में जाते-जाते जो खा सकूँ?
वेफर्स वेफर्स।
हाँ, वेफर्स ले जाती हूँ। और?
चिप्स।
चिप्स, चिप्स, वेफर्स, तुम्हें क्या पसंद है? फल किसी को पसंद नहीं है? केला? तुम्हें पसंद है केला?
मुझे फल अच्छे लगते हैं मुझे पसंद है।
हाँ? तुम्हें फल पसंद है? तो फिर मेरी सूची यहाँ खत्म हो गई। तो यहाँ मैं थोड़ी जगह छोड़कर फिर से लिखना शुरू करती हूँ। चिप्स, चिप्स और केला मैंने तो एक ले लिया, खाना भी ले लिया और अब पीने के लिए हम्म, पानी, पानी भी ले लेती हूँ।
पानी।
हो गया मेरे बैग में, मुझे लगता है सब आ गया। अब एक बार मैं इसे पढ़ती हूँ। हाँ, रात के कपड़े, टूथब्रश, स्वेटर, पाँव के लिए मोजे, हाथों के लिए मोजे, वैसलीन, कान टोपी, चिप्स, केला, पानी। हो गया? एक बहुत ज़रूरी बात रह गई।
कान टोपी फ़ोन।
हम्म? हाँ, फोन रह गया। फोन के बिना कैसे जाऊंगी? अगर फोन लिया तो फोन के साथ क्या ले जाना पड़ेगा?
चार्जर।
मोबाइल का चार्जर। हाँ, फोन और चार्जर। अब मैं रात की सूची को पढ़ूंगी और मेरे बैग में भर दूंगी, तो फिर अपनी कोई भी चीज मैं नहीं भूलूंगी। हम्म, अब आप बताओ कि आपको किस बात की सूची बनानी है? आपको बनानी है कोई सूची? बाजार में जाने वाला है कोई? कब जाना है बाजार?
मेरे पापा के साथ हर रविवार को जाती हूँ।
पापा के साथ जाओगे? तुम जाती हो हर रविवार को? अब एक सूची बनाएं हम। तुम्हें किस बात की सूची बनानी है? कि क्या-क्या काम करने हैं, खिलौने लेने हैं या कुछ और काम करना है उसके बारे में। बनाएं हम एक सूची? हम्म, मैं तुम्हें कागज देती हूँ, उसी पर लिखना है और सूची बनाते वक्त क्या याद रखना है? एक के नीचे दूसरा शब्द, ठीक है? हम्म, चलो अब हम सूची बनाएंगे, मैं कागज देती हूँ।
बहन जी, शुरुआत में विषय का चयन नहीं किया था क्या?
वैसे तो विषय का चयन करने हेतु विचार करने से लेखन की प्रक्रिया शुरू होती है। यही दीदी ने बच्चों को सिखाया। लेखन की प्रक्रिया वैसे भी मुश्किल है। पहले सोचना, विषय का चयन करना, अपने विचार व्यक्त करने हेतु सही शब्दों का चयन करना और बाद में उन्हें लिखित भाषा के नियमों के अनुसार लिखना।
और इसकी कब से शुरुआत करनी होती है?
इसकी तो शिशु वर्ग से ही शुरुआत होनी चाहिए। पहली कक्षा में हर रोज कम से कम शुरुआत के छह महीनों तक इसका प्रात्यक्षिक होना चाहिए। बात ऐसी है तांबोली सर, बच्चों को जहाँ कहीं लिखने का मौका दे सके उन्हें दिया जाए। जैसे सूची बनाना, चिट्ठी लिखना, कविता का लेखन, कहानी लिखना, ऐसे माध्यमों से सीधे और आसान लेखन से फिर क्लिष्ट और सृजनात्मक लेखन की ओर पहुँचने तक सभी प्रकार का लेखन करने का मौका बच्चों को मिलना चाहिए। यही शिक्षकों का ध्येय होना चाहिए।